कल तक अमरीका को चुनोती की बात करने वाला इरान अब फिर से बातचीत के रास्ते को तलास रहा है अमरीका की ताकत और आकरामक्ता के आगे इरान धरासाई होने के काकार पर है हालत यह है कि अभी हपता भर भी नई गुजराय की इरान की अर्थववस्ता की चूले फिल गई है इरान की मुद्रा निचले स्तर पर पहुच गई और महगाई की दर करीब चोगनी हो गई है इसकी वज़े से इस देश में जनता प्रिशानी की तरफ बढ़ रही है बड़ी बात यह है कि सिया बाहुल्ले इस मुल्क की आधे से अधिक की आबाती हसन रुआनी सरकार के खिलाप लामबन होने की तैयारी कर रही है सरकार से जुड़े लोग इसे भी अमरीका की खुपी आईजेंसी CIA से जोड़ कर देख रहे है मतलब साफ है अमरीका इस देश को ओकात में लाने के लिए साम, दाम, दंड, भेद की सभीर नीती अपना रहा है इधर बिर्टेन, फ्रांस और जर्मेनी ने भी इरान को आगा कर दिया है कि जब तक इरान अपनी परती बदताव पर टिका रहेगा तब तक वो भी इस परमानु समझोते का समर्थन करते रहेंगे जो उसके साथ हुआ है यानि एक तरब से वार और दूसरी तरब से पुछकार इसी नीती का पलंद करते हुए अमरीका इरान पर दवाव कड़ा करता जा रहा है सवाल है कि इरान के साथ परमानु समझोते का मैत्तव क्या है क्यों अमरीका और सहयोगी देश इस समझोते की आड़ में इरान की खाल खीचने पर तुले है दरसल साल 2015 में अमरीका ने इरान के साथ परमानु समझोता किया था इसके अलावा चीन, रूस, बिर्टेन, फ्रांस और जर्मनी भी परमानू समझोते में सामिल थे इस समझोते का उदेश से इरान की परमानू महत्व काक्सा उपर अंकोस लगाना था जिसके बदले में इरान पर लगे परतिबंदों में अमरीका ने धील दी थी पर यह मामला उस वक्त भिगड़ गया जब अमरीका ने पिछले साल इस समझोते से खुद को अलग कर लिया अमरीकी राष्ट पती बराक उबामा दुआरा इरान के साथ किये गए इस समझोते की सर्तों से ट्रम्प खुस नहीं थे इसलिए अमरिका ने सम्जोते से अलग होते ही इरान पर फिर से पर्तिबंद लगा दिये इसके बाद साथ सल रे इरान और अमरिका के बीच फिर से तनाव सुरू हो गया हाला कि इरान जानता है कि अमरिका से टकराना अपने पैरों पर कुलाडी मारने जैसा है मगर अपनी जंता का मनोबल बनाए रखने और सौधी अरब की नजरों में हसी का पातर बनने से बचने के लिए इरान अमरीका को चुनोती पूरन लहजे से जवाब देता रहा है पर अब मामला गंभीर है इरान कूठी नितिक बल पर अमरीका को फिर से बाचीत की टेबल पर लाने की तैयारी में है इसके लिए इरान ने परमानु समझोते के सहयोगी देशों को सूचित किया है कि वे अपने परमानु कारी कर्म से अत्रिक्त यूरेनियम और भारी जल का निरियात रोक देगा साथ ही वे नई सर्तों पर भी बाचीत करना चाता है बड़ी बात यहा है कि इरान के राष्ट पती ने ये बाते अपने देश को राष्ट के संबोधन के दोरान कही है साफ है हसन रूहानी सरकार ऐसा करके इरान में उत्पन होने वाले संभावित उथल पुतल और अंतराष्टे इस्तर पर खुद को मजबूत करना चाती है अर्मानु मुद्दा अब अमरीका के लिए वो अचोख हतियार बन चुका है जिसे कंदे पर रखकर वे किसी भी दिशा में चलाए निशाने पर लगता है मतलब अपने सत्रू देशों को सबक सिखाने के लिए अमरीका ने इस हतियार को धरदार बना दिया है खाज बात ये है कि इसी हतियार के बल पर अमरीका अपनी महासक्ति की पद्वी को सुरक्षित भी रख पा रहा है बीते तीन दसक से अमरीका अपनी चिपी नीतियों को धीरे-धीरे लगो कर रहा है इसाईयों के बाद दुनिया में सरवादिक जन संख्या मुसलमानों की है इन तीन दसक के दोरान अमरीका ने अपना निसाना मुसलिम देशों को ही बनाया है पहले इन देसों में आतकवाद की उत्पत्ति की फिर उसी आतकवाद के नाम पर इन देसों में सेनाई भेजी है जिसके बाद इन देसों में लंबे समय तक के लिए जंग का खाड़ा बना रहा हूँ इराक, सीरिया, अफगानिस्तान, लीबिया इसके जीवित उदारन है अभी जिन देसों में ऐसी ही जंगी हालातों की सुरुवात होने वाली है उनमें नाइजीरिया, इरान, तुर्की और पाकिस्तान जैसे मुल्क है खास बात यह है कि चीन अमरीका की इसी नित्य का फैदा उठाते हुए दुनिया के सभी मुसलिम देसों में अपनी पैट बढ़ा रहा है इरान के साथ भी चीन के घनिष्ट व्यपारी करिष्टे हैं चीन ददेस्वर में अमरीका द्वारा इरान पर लगाए वे परतिबंदों का विरोध कर भी रहा है मगर चीन चाकर भी अमरीका के सामने बोलने की हिम्मत नहीं कर सकता है इसकी वज़े भी है चीन दुनिया में व्यापार समराट के हिसाब से सरताज बनना चाता है जबकि अमरीका इसके लिए साम दाम डंड भेद वाली सभी नितिका इस्तेमाल करता है इरान सिया बाहुल्य होने के कारण फिलाल अकेला पड़ा हुआ है कोई भी मुसलिम देश उसके पक्स में नहीं बोल रहा है वैसे अमरीका जिस तरह अपना मकसद पूरा करता है उसके लिए जमीन पहले तयार कर ले जाती है यानि किसी देश को सबक सिखाने से पहले उसके खिलाप गुठ पहले ही बन जाता है यही वज़ा है कि सुन्नी बाहुल्या सूदी रभी इरान की बर्बादी के लिए पराथना कर रहा है अफगानिस्तान खुद से लड़ रहा है मुसलिम देशों का नेता बनने वाला पाकिस्तान कुर्ते के काज के लिए सुई मांगता फिर रहा है तुर्की, रूस और अमरीका के बीच में फस गया है दूसरा ऐसा कोई मुसलिम मुल्क नहीं है जिसमें इरान के साथ खड़े होने का दुस्सास हो इसलिए इरान समझ गया है कि यदि उसमें ना नुकुर की तो अमरीका उसका दूसरा इराक बना देगा कोई दूसरा देश उसके पक्स में आएगा उसके लिए अमरीका पहले ही सारे दर्वाजे बंद कर चुका है आसा है दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा आपसे सिगर बेट होगी तब तक के लिए अनुमती दीजिए जै जवान जै किसान जै हिंज बंद मातरम